डिली के तमाम प्राइवेट स्कूलों में जो लाखो बच्चे अपने घरों से स्कूल और स्कूल से घर आने जाने के लिए जिन बसों का इस्तमाल करते हैं, दरसल वो बसे प्राइवेट कॉंट्रेक्टर्स की थू ही दिली के अंदर चलती हैं। लेकिन इन दिनों जिस तरीके से स्कूल खुले हैं एक बार फिर से तमाम स्कूल जो है वो प्राइवेट कॉंट्रेक्टर्स को अप्रोच कर रहे हैं कि वो अपनी बसे जो है वो इसकूलों में इस बार फिर से शुरू करें। हाला कि इस पूरे मसले पर आप जो दिल्ली Contract Bus Association है उसने पूरी तरीके से अपने हाथ जो है वो खड़े कर दी है उन्होंने साफ कर दी है कि वो अपनी बस स्कूलों के अंदर नहीं चलाएंगे हमारे साथ इस वक्त दिल्ली प्राइवेट जो Contract Bus Association के जर्नल सेकेटरी और डॉक से जला सकते हैं दो साल से हमारी बसें खड़ी बरबाद हो रही है जरजर हो रही है उनके टैर सुख गे रबर पार्ट सारे चेंज होने इंशोरेंस खतम होगी परमिट उठाना है इंशोरेंस फिटनेस सब पे पनल्टियां बरनी है हर एक बस को आज तकरिब दाई से तीन खड़ी रही हमने अनुमंध के तह़िए आपके साथ बसें लगाई थी और कहीं कि स्कूलों तो पाँच पन्च साल तीन तिन साल तक का अनुमंध किया और एक दम से पला जाड़ दिया कि आप बस लो हमने चलानी नहीं आप जामर जी ले जाए है जहामर जी खड़ी कीजि है जो बसे हमारे घर पे खड़ी रही पर हम बेरोजकार होगे वो बसे बेकाम होगी लिकिन उसकी भी पारकिंग हम से सरकार वसूल कर रही है हमें तो सरकार का इस सोटला ववियार समझ में ही नहीं आया سरकार ने पांच चारबय प्रती डैवर आटो टेक्सी को दिया हमारी ब दिल्ली पुलिस बीस एफ कुछ भी फोर्स लानी तो हमारी सेग्मेंट के लावा कोई सेग्मेंट नहीं है जो दिल्ली सरकार से कंदा मिला के इसको सौल्व करा सके हम हमेशा खड़े रहे हमारे ड्रैवर कोविट में माइगरेंट्स को लेके जाते रहे उसके बावजूद भ दिल्ली मोटरविकल एक्ट में कि दिल्ली की स्कूल बस केवल दिल्ली के लिसेंस वाला ड्रैवर ही चलाएगा यह बहुत गोर अपमान है हमारे मिनिस्ट्री के हमारे परलेमेंट का हमारे मोटरविकल एक्ट का जिसमें पूरा-पूरा साफ परवादान है कि जिसके पास भ यहां पर सिर्फ दिल्ली के लिसेंस के डैवर ही चलाएगा यह ब्लैग मिली और शोशन है हमारा आपके इस फैसले से जो पेरेंट्स हैं उनको भी खामियाज़ा बुगरना पड़ रहा क्योंकि स्कूल वालों ने साफ का है कि जो पेरेंट्स है क्योंकि बस इस नहीं चल पान मरने थे तो सरकार ने हमारे को तबश्व नी दी इन स्कूल ने हमारा कोही साथ नी दिया इन सकूल वारने अपने अपने त कितने बस मालकों ने सुचाइट किया हम अपनी बरादरी की तरफ भी देखेंगे और हम इन से मांग किया रहे हैं दो साल जो बस नहीं चली तुम अपनी डीटी सी की बस की तो लाइव बढ़ा रहे हो तो हमारी बसों की भी वैश्व जिसको जीरो पीरेड डिकलेर करो और ला वह 5,000 रुपया प्रती बच्चा मांग रहा है चाहिए बच्चे को खुड़ जाओ चाहिए और माना हुआ स्कूल है दिल्ली का टॉप क्लास का टॉन्वेंट स्कूल है मैं आपको लिंक दभी शेयर कर देता हूं मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा 5,000 रुपय मांग रहे है पिछले वर्षों में 2-3,000 रुपय लेते थे और हर बस में सुप्रीम कोट के आदेश के अनुसार 70-75 बच्चे अलाउट थे ये 2-5,500,000 रुपय एक बस की कलेक्शन करते हैं और 50-60,000 रुपय केवल बस वाले को देते हैं तो आपको 50,000 रुपय महीना मिलता है बिल्कुल का वक्त आया तो हमें अकेला चोड़ दिया हमारी स्कूलों से ये गुजारिश है दूसरा ऐसे स्कूल भी है 95 परसंट जिन्होंने जब ये आपदा आई कोबी दाया तो एडवांस पे फीस ले रखी थी आपको याद होगा आपके बच्चे भी स्कूलों में पढ़ते हैं जनुरि फर्वरि मार्च का कोड़ इन्होंने आडवांस में लिया था Copे पैसे पैसे के ना तो स्कूल वा ये अर्वान को दिये और जैदा ही शराफत थी तो इन पैसों पर स्कूल का क्या ही हम पूचते हैं यह बच्चों को भी स्कूल वालम को ही दिया और खुद पैसे द उजिरात में बनाएं राजस्तान में बनाएं हम ऐसे ही सरकार से गुजारिश करते हैं कि वोट बेंक की निती दिमाग से निकालें हम बहुत यह नोबल कोस का काम है स्कूल बच्चा को ले जाना और आप दावे के साथ कहते हैं पूरे हंदुस्तान में चारों मेट्रों में इसमें विन-विन सिचेशन हो हम ऐसे सुझाव देंगे कि ना बच्चों पर जैदा बहुत आएगा ना सरकार पर ना स्कूल पर दिल्ली कॉंट्रक्ट बस एस्सेशन को अलग अलग एस्सेशन का भी जो है समर्था मिल रहा है दिल्ली गूर्ट ट्रांस्पोर्ट के अध्य राजंदर कपूर साब कपूर साब क्या मांग लगता जाइस कितनी है जाइस मांग नहीं होती तो हम इनके साथ नहीं खड़े होते हैं क्योंकि हमारे भाई हैं और पूरी तरह से हम इनके साथ हैं इनके साथ बहुत ज्यादा बुरा हो रहा है और इनके साथ जो चीज हो रह रही है वो बिल्कुल गलत हो रही है सरकार इनको बिल्कुल तबज्जों नहीं दे रही है और यह खाली दिल्ली में हो रहा है बाकि किसी राज्जे से हमें ख़बर नहीं आई है तो हम दिल्ली की एक परभुक ट्रांस्पोर्ट सस्था होने के नाते हमने अपने कारेकार्णी में decide करा और हम आज इनके साथ कंदे के साथ कंदा में लाके खड़े हैं जैसा इनका अधेश होगा जैसा इनका अंदोलन का आगे का रनीती होगी हम इनके साथ हैं पूरे मामले में इंट्रिवेन करें ताकि इस पूरे फैसले को जल से जल हल किया जा सके कर दो